आज ही नेटफ्लिक्स के अंदर रिलीज की गई है मूवी दो पत्ती, जिसके अंदर हम देख पाएंगे काजोल को, कृति सनन को। बात करेंगे कैसा लगा ये मूवी, लेकिन आगे बढ़ने से पहले welcome to movie dairy, मैं हूं सुखेंदु। तो फिर ज्यादा देर न करते हुए आइए आगे बढ़ते हैं। नेटफ्लिक्स के अंदर आज ही रिलीज की गई है मूवी दो पत्ती। जब से इस फिल्म का अनाउंसमेंट किया गया था, मैं इस फिल्म के लिए काफ़ी एक्साइटेड था। वो इसलिए क्योंकि इस फिल्म के अंदर हम पहली बार काजोल को एक पुलिस ऑफिसर की भूमिका में देख पाएंगे। ऊपर से इस फिल्म के अंदर हम कृति सनन जैसे कलाकार को भी देख पाएंगे। कृति सनन जो कि रिसेंट टाइम में काफ़ी सारी ऐसी फिल्में हैं जिन्होंने जिसके अंदर वो ऐसी कैरेक्टर चूज की है जो कि बहुत ही दमदार है। I mean to say she is not playing any show girl type of character any more. Also for the sake of glamour she has not been used this days by the directors. तो उस हिसाब से ऐसा ही लग रहा था कि ये जो फिल्म है ये एक बहुत ही दमदार फिल्म बनने वाली है, लेकिन क्या सच में ऐसा है? तो चलिए एक एक करके जानते हैं। सबसे पहले तो इस फिल्म के अगर इस फिल्म के इस फिल्म के कहानी के बारे में बात करें तो देखिए, बेसिकली ये एक ऐसी कहानी है जो कि डोमेस्टिक वायलेंस के ऊपर बेस्ड है और ये एक रोमांटिक थ्रिलर जॉनरा की फिल्म है। तो अगर मैं कहूं कि रिसेंटली इस जॉनरा में सबसे अच्छी कोई फिल्म है तो वो है Darlings, starring Alia Bhatt, Shefali Shah. It was absolutely brilliant movie. अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखना, मेरी तरफ से 100% रिकमेंडेड एक मूवी है। लेकिन ये जो फिल्म है इसका जो नैरेटिव है बहुत ही बकवास एक नैरेटिव है। उस फिल्म के अंदर जैस जिस तरीके से डोमेस्टिक वायलेंस को शोकेस किया गया था और फिल्म जिस नोट पे एंड होती है, आप ये सोचने में मजबूर हो जाते हैं कि कैसे ये सब सोच लिया डायरेक्टर ने। लेकिन इस फिल्म के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है। फिल्म के अंदर जो राइटिंग है बहुत ही ज़्यादा प्रेडिक्टेबल है। आ, मतलब कि इस फिल्म के इस फिल्म के अंदर ना चीज़ें इस तरह से बनती है कि आप पहले से ही प्रेडिक्ट कर पाते हैं कि आगे चलकर क्या होगा, और होता तो वही है। आपको ऊपर से गुस्सा आएगा कि इस फिल्म के अंदर जो कैरेक्टर हैं ये क्यों नहीं समझ पा रहे हैं कि आगे क्या होगा। तो मतलब आप ज़्यादा समझदार हैं इस फिल्म के उस कैरेक्टर से। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ काजोल की जो कैरेक्टर है उसकी। तो इसका मतलब ये हुआ कि काजोल की जो कैरेक्टर है वो बिल्कुल भी दमदार नहीं है, उस कैरेक्टर को बहुत ही लूजली लिखा गया है। ऊपर से इस फिल्म के अंदर जो राइटिंग है वो बिल्कुल भी डीप डाइव नहीं कर नहीं करती, बहुत ही सरफेस लेवल पर चलती है, चीज़ों को बहुत ही सरफेस लेवल पर दिखाया जाता है, बहुत ज़्यादा हड़बड़ी यहाँ पर नज़र आता है। इस फिल्म के अंदर सबसे ज़्यादा जो चीज़ इरिटेटिंग है वो है काजोल की ही कैरेक्टर और उनका परफॉर्मेंस। मतलब मुझे ये कहने में भी विश्वास नहीं हो रहा है कि काजोल जैसी एक एक्टर इस फिल्म के अंदर बहुत ही बकवास काम की है। लेकिन इसका थोड़ा बहुत दोष मैं डायरेक्टर को भी देना चाहूँगा, क्योंकि आप रहते हैं मॉनिटर के पीछे तो कैरेक्टर क्या बोल रही है, किस तरीके से बोल रही है, ये तो आपको ही ध्यान देना चाहिए। काजोल का वो फेक एक्सेंट इतना कानों को खटकता है कि आप इरिटेट हो जाते हैं और आप यकीन नहीं मानेंगे, वो अभी एक मतलब अभी एक शब्द को हरियाणवी एक्सेंट के साथ और दूसरे सेकंड में ऑलमोस्ट वैसे ही एक शब्द को बहुत ही अच्छी तरीके से कह देती है। तो एक तो ये कैरेक्टर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मतलब एक्टर का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि चीज़ों पर ध्यान रखे, लेकिन डायरेक्टर को भी इन सब चीज़ों पर ध्यान रखना चाहिए था। तो मतलब काजोल की जो कैरेक्टर है वो एक तो दमदार है नहीं, उसको सही तरीके से एस्टेब्लिश भी नहीं किया गया है, ऊपर से उनका परफॉर्मेंस बिल्कुल भी कन्विंसिंग नहीं है। सिर्फ काजोल की कैरेक्टर या फिर काजोल एज एक्टर ही नहीं, इस फिल्म के अंदर जितना भी आपको सपोर्टिंग कास्ट देखने को मिलता है सबके सब बहुत ही बकवास परफॉर्मेंस डिलीवर की है। फिल्म के अंदर आपको बहुत ज़्यादा डिटेलिंग की कमी नज़र आएगी, यहाँ तक कि फिल्म का जो ट्रीटमेंट है उसके अंदर भी प्रॉब्लम है। मतलब ये है कि इस फिल्म के अंदर कुछ ऐसे मोमेंट्स है जो कि देखकर आपको लगेगा कि ये तो एक मासी मोमेंट है, लेकिन पूरे फिल्म का जो अप्रोच है वो एक रियलिस्टिक अप्रोच है उसके अंदर, मतलब ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं जाता। तो फिल्म का जो ट्रीटमेंट को लेकर भी कंफ्यूजन पैदा होता है। लेकिन इस फिल्म के अंदर अगर कुछ भी अच्छा है तो वो ये है कि कृति सैनन, उन्होंने बहुत ही अच्छा एक परफॉर्मेंस डिलीवर की है। उनके कैरेक्टर को ठीक तरीके से यहाँ पर लिखा गया है, उनके कैरेक्टर के अंदर एक डायनामिक्स नज़र आता है, एक कॉन्ट्रास्ट नज़र आता है और उन्होंने अपनी कैरेक्टर को बहुत ही बाखूबी से निभाया है। लेकिन ओवरऑल अगर मैं इस फिल्म के बारे में बात करूं तो ये एक बहुत ही मतलब कंफ्यूजिंग फिल्म है, बहुत ही बकवास राइटिंग है, बकवास डायरेक्शन है और बहुत ही ज़्यादा बकवास परफॉर्मेंस यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अगर आपने ये फिल्म देखा है तो ज़रूर comment करके बताना आपको कैसा लगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और दोस्तों के साथ share भी जरूर कर दीजिए। Thank you. जय सिनेमा।